देखिए हाल ही में चर्चित झुमका जलाशय यह किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में है, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। करेक्ट आंसर है दोस्तों option number B Korea. Okay, चलिए देखते हैं डिटेल से। तो ये है दोस्तों कि कोरिया जिला में झुमका जल महोत्सव का जो है आयोजन किया जा रहा है और यहाँ मुख्यमंत्री ने झुमका तथा घुनघुट्टा जलाशय को पर्यटन क्षेत्र बनाने की घोषणा किया है, ठीक है। और इसको भी ऐड करिएगा कि यहाँ मुख्यमंत्री ने चौहत्तर करोड़ रुपए के जो है विकास कार्यों का भूमि पूजन तथा लोकार्पण किया है और 500 एकड़ क्षेत्र में फैले झुमका जलाशय को क्या पर्यटन क्षेत्र बनाया जाएगा। और इसके साथ ही दोस्तों उन्होंने कोरिया में भी नालंदा परिसर बनाने की जो है घोषणा किया है, ठीक है। तो ये सब है, इसको ऐड करिएगा। चलिए देखिए खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 का छठा संस्करण में राज्य का कौन सा रैंक रहा है? तो कौन सा रैंक रहा है, ऑप्शन को देखेंगे। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पच्चीसवां। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए। तो यह है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 का छठा संस्करण 31 जनवरी 2024 को पूरा हुआ और पूरे देश से आए दोस्तों 5600 से अधिक एथलीटों ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में दोस्तों 19 से 31 जनवरी तक प्रतिस्पर्धा किया। और ये है कि तमिलनाडु ने दोस्तों इसकी जो है मेज़बानी की, जहां चार चेन्नई, मदुरई, त्रिची और कोयम्बटूर में खेल कार्यक्रम आयोजित किया गया था। और इसको ऐड करिएगा कि महाराष्ट्र संतावन स्वर्ण, अड़तालीस रजत और तिरपन कांस्य समेत एक सौ अंठावन पदक के साथ पहला स्थान पर रहा है, ठीक है। और वहीं छत्तीसगढ़ दोस्तों छः रजत और दो कांस्य समेत कुल आठ पदक के साथ पच्चीसवां स्थान पर रहा है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का कौन सा स्थान है ये ऐड करिएगा, ओके। और पहला स्थान पर कौन है, ओके।
देखिए निम्नलिखित में से किस अभ्यारण्य में गोडेना वाटरफॉल स्थित है? तो गोडेना वाटरफॉल, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। सही आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है उदयंती सीता नदी, ध्यान दीजिएगा। ओके, तो ये धमतरी जिला का देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए इसके संबंध में कि धमतरी जिला के जो है सीता नदी उदयंती टाइगर रिजर्व में छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्य की सीमा पर गोडेना वाटरफॉल स्थित है और यह धमतरी से 130 किलोमीटर की दूरी पर करलाझार गांव में है। और इस वाटरफॉल में दोस्तों करीब 400 फीट की ऊंचाई से पानी जो है नीचे गिरता है। अगर वाटरफॉल दोस्तों जिला पूछेगा तो लगाइएगा धमतरी जिला, ठीक है। अभ्यारण्य पूछेगा तो सीता नदी उदयंती अभ्यारण्य लगाइएगा। ओके, तो ये सब ऐड करिएगा, आगामी एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न ये है और आज का ये स्पेशल प्रश्न है, ध्यान दीजिए। हाल ही में चर्चित चगारो जीरा फूल यह किस जिले का चावल है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिए दोस्तों। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है बलरामपुर। ओके, तो ये हम लोग का प्यारा छत्तीसगढ़ और ये आपका जो है ये बलरामपुर जिला, ठीक है। मैप का ज्ञान आपको होना चाहिए। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो छत्तीसगढ़ का जो है, छत्तीसगढ़ में धान की एक किस्म चगारो जीरा फूल, ये जो है बलरामपुर जिला का जो है सुगंधित चावल है और ये काफ़ी प्रसिद्ध सुगंधित चावल है, ध्यान दीजिएगा।
और उसी प्रकार आपको ये याद रखना है दोस्तों कि छत्तीसगढ़ की जो है प्रमुख औषधीय धान, जिनको मेडिसिनल राइस भी बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि इसमें आपका संजीवनी जो कि हाल ही में चर्चा में रहा, गठवन, भेजरी, आलवा, लाइचा, रिसारी, नाग केशलर, काली मुंच, महाराजी, बायसूर, करहनी है। और ये भी आपको याद रखना है, ऐड करना है दोस्तों कि जीरा फूल चावल, जिसे दोस्तों ये कृषि उत्पादन है, ठीक है, कृषि उत्पाद है, जिसे आपका 2019 में जीआई टैग मिला है, ठीक है। और उसी प्रकार नगरी दुबराज चावल है ना, ये भी आपका क्या है, कृषि उत्पाद है, है ना, चावल है। और 2023 में दोस्तों इसको क्या मिला है, जीआई टैग मिला है, ओके। और ये नगरी है ना, इसका जो नामकरण है धमतरी जिला के दोस्तों नगरी से हुआ है, ठीक है, ये सब ऐड करिएगा, ओके। और भी है, ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ में दोस्तों मुख्यतः सरना हो गया, महामाया है ना, बबलेश्वरी, दंतेश्वरी, पूर्णिमा, क्रांति, आई आर चौंसठ, छत्तीस, एच एम टी, आनंदा, सफरी, सफरी एक हज़ार दस, इंदिरा नाइन, दुबराज, विष्णु भोग, बादशाह भोग, जवाफूल इत्यादि किस्म के जो है धान उत्पादित किए जा सकते हैं, ठीक है। तो इसको, इसको तो वैसे मैं कई बार बता चुका हूँ, फिर भी ऐड करिएगा, ठीक है। ये जितने भी पॉइंट यहाँ पर बताए गए हैं, ओके। चलिए
देखिए, छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग द्वारा संचालित योजना में शामिल नहीं है, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन को यहाँ पर दिया गया है। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, पुरखौती योजना, ये शामिल नहीं है, बाकी दोनों शामिल है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। माई कोठी योजना और बिजहा योजना दोनों को याद रखिएगा, ओके। चलिए देखते हैं वैसे भी डिटेल से, ध्यान दीजिएगा कि माई कोठी योजना तो छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग द्वारा दोस्तों लेखकों से उनकी जो है छत्तीसगढ़ी में प्रकाशित रचनाओं, पुस्तकों, ग्रंथों की जो है प्रतियां खरीदना है इस योजना के माध्यम से, माई कोठी योजना के माध्यम से। वहीं बिजहा योजना, ध्यान दीजिएगा कि विलुप्त हो रहे छत्तीसगढ़ी शब्दों को दोस्तों संकलित करने के लिए चलाया गया ये अभियान है, जिसका जो उद्देश्य है राज्य के सभी लोगों से दोस्तों प्रचलन से बाहर हो रहे छत्तीसगढ़ी शब्दों को संग्रह करने की जो है ये योजना है, ठीक है। तो ये दोनों योजना को याद रखना है, माई कोठी योजना और बिजहा योजना, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और भी है इसके संबंध में ये याद रखना है दोस्तों कि छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग विधेयक 28 नवंबर 2007 को पारित किया गया था और इसी के उपलक्ष्य में 28 नवंबर को दोस्तों छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस के रूप में मनाया जाता है, ओके। और ये याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ी है ना, छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग के जो है प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी, ओके, याद रखिएगा। यही है कि अध्यक्ष जो है पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी थे, है ना, प्रथम जो है अध्यक्ष। दूसरा जो है श्री दानेश्वर शर्मा जी और तीसरा जो है अध्यक्ष विनय कुमार पाठक जी, ओके। चलिए, छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने दोस्तों पूर्व सरकार की किस योजना को बंद कर दिया है, तो किस योजना को बंद कर दिया है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों ऑप्शन को। करेक्ट आंसर है आपका ए सही है, राजीव युवा मितान क्लब, ओके। चलिए देखते हैं डिटेल से। यह है, ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ सरकार ने दोस्तों पूर्व सरकार की जो है योजना राजीव युवा मितान क्लब को बंद कर दिया है और इस योजना से पिछले तीन साल में 132 करोड़ रुपए से अधिक की जो है राशि खर्च की गई थी। और वर्तमान में दोस्तों ये है कि तेरह हज़ार दो सौ।
बयालीस राजीव युवा मितान क्लब का जो है गठन कर सफलतापूर्वक संचालित किया जा रहा था। और राजीव युवा मितान क्लब को दोस्तों प्रत्येक तीन माह में पच्चीस हजार रुपये के मान से सालाना एक लाख रुपए तक का जो है प्रत्येक क्लब को दिए जा रहे थे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि इस योजना का जो प्रारंभ है 28 सितंबर 2021 को छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने किया था। ठीक है, तो ये है सो दोस्तों ये सब ऐड करिएगा। ओके, चलिए देखिए हाल ही में चर्चित शिव गंगा जलप्रपात किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा इसको। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है, बस्तर में है। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए। तो ये है कि शिव गंगा जलप्रपात बस्तर जिला के जगदलपुर में स्थित है दोस्तों, और ये जो जलप्रपात है तीरथगढ़ से मात्र एक किलोमीटर की दूरी पर है। और ये ध्यान दीजिएगा कि इस जलप्रपात में बारह महीना पानी रहता है। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा कि ये किस जिले में है, तो बस्तर में है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है देखिए राज्य में महतारी वंदन योजना में पात्र महिलाओं को कब से लाभ मिलना शुरू हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पर है, काफ़ी चर्चा में है ये, ध्यान दीजिएगा। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, एक मार्च 2024 से। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए कि राज्य में दोस्तों महतारी वंदन योजना में पात्र महिलाओं को एक मार्च 2024 से लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। और इस योजना के तहत दोस्तों एक जनवरी 2024 को 21 वर्ष पूर्ण करने वाली महिलाओं को प्रति माह एक हज़ार रुपये के मान से साल में बारह हज़ार रुपये की राशि जो है महिलाओं के बैंक खातों में दोस्तों अंतरित की जाएगी। ठीक है, डाला जाएगा। और ये है कि महतारी वंदन योजना के लिए महिलाओं से दोस्तों ये पाँच है ना, पाँच फरवरी से बीस फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। ओके, ये भी ऐड करना है कि योजना का संचालन महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा किया जाएगा और योजना अंतर्गत विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता महिला भी इस योजना के लिए है ना पात्र होंगी। ठीक है, तो ये सब है, इसको ऐड करिएगा। ओके, देखिए एक नवंबर से चार फरवरी तक चले धान खरीदी अभियान में चौबीस लाख बहत्तर हज़ार से अधिक किसानों से कितने लाख टन धान की खरीदी की गई है? तो ऑप्शन को देखेंगे। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही है, एक सौ चवालीस दशमलव बयानवे लाख टन धान की खरीदी की गई है। ठीक है, चलिए देखते हैं डिटेल से। तो ये है, याद रखिएगा दोस्तों कि छत्तीसगढ़ में जो है समर्थन मूल्य पर अब तक की जो है सबसे बड़ी धान की खरीदी की गई है, ऐड करना है इसको। और वही है कि एक नवंबर से चार फरवरी तक चले इस अभियान में चौबीस लाख बहत्तर हज़ार से अधिक किसानों से एक सौ चवालीस दशमलव बयानवे लाख टन धान की खरीदी की गई है, लगभग दोस्तों एक सौ पैंतालीस लाख टन। ठीक है, और छत्तीसगढ़ निर्माण के बाद दोस्तों अब तक की जो है ये सबसे बड़ी धान की खरीदी है। और इस वर्ष 130 लाख टन धान खरीदी का जो है अनुमान लगाया गया था। और इस साल के दोस्तों धान खरीदी की तुलना करने पर पिछली धान खरीदी से सैंतीस दशमलव उनचालीस लाख टन अधिक है। और पिछले साल याद रखना है एक सौ सात दशमलव तिरपन लाख टन धान की खरीदी हुई थी। ओके, ये भी ऐड करिएगा कि राज्य सरकार के द्वारा दोस्तों 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान के मान से खरीदी की गई है। ओके, और भी है इसके संबंध में ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि किसानों से इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की मान से धान की खरीदी की गई है। और धान खरीदी सीजन में दोस्तों चौबीस लाख बहत्तर हज़ार से अधिक किसानों को तीस हज़ार, याद रखना है, तीस हज़ार अड़सठ करोड़ इक्यासी लाख रुपए का जो है भुगतान किया गया है। और धान खरीदी की अवधि है ना इकतीस, याद रखना इकतीस जनवरी से बढ़ाकर कितना कर दिया गया था, चार फरवरी। और कुल पंजीकृत किसान कितना है, याद रखना है कुल पंजीकृत किसान तो छब्बीस दशमलव पचासी लाख और नए पंजीकृत किसान ऐड कितना हुआ है तो दो दशमलव छियासठ लाख। और ये ऐड करिएगा कि कुल धान खरीदी केंद्र, ध्यान दीजिएगा दो हज़ार सात सौ उनचालीस है। ओके, और भी है इसके संबंध में ऐड करिएगा कि कुल पंजीकृत रकबा ये तैंतीस दशमलव इक्यावन लाख हेक्टेयर है। कुल धान खरीदी 2021 में कितना तो बयानबे लाख टन और 2020 में तो तिरासी दशमलव चौरानवे लाख टन और 2019 में अस्सी दशमलव सैंतीस लाख टन धान की खरीदी हुई थी। ओके, तो ये सब है दोस्तों, ऐड करिएगा इसको, न्यूज़पेपर के आधार पर है। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। देखिए जीपीएम जिला में किस नदी के तट पर प्रसिद्ध पिकनिक स्पॉट शिवघाट स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा इसको। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही है, सोन नदी। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ये है, ध्यान दीजिएगा। देखिए कि जीपीएम गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला के दोस्तों विकास खंड मरवाही मुख्यालय से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर मनौरी ग्राम पंचायत में सोन नदी के तट पर ये शिवघाट स्थित है। और यहाँ याद रखने की महाशिवरात्रि पर बड़े मेले का जो है आयोजन किया जाता है। और ये दोस्तों स्थान जो है, है ना, पर्यटन केंद्र के साथ साथ प्रसिद्ध जो है पिकनिक स्पॉट भी है। ओके, तो ये सब है, ऐड करिएगा इसको। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए हाल ही में चर्चित ग्राम घुंचापाली यह किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही है, महासमुंद। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिएगा। ये है दोस्तों कि महासमुंद से 40 किलोमीटर की दूरी पर दक्षिण की ओर विकासखंड बागबाहरा में घुंचापाली गांव स्थित है। और यहाँ पर चंडी देवी की दोस्तों प्राकृतिक महाप्रतिमा विराजमान है। और यही है कि चैत्र दोनों है ना, दोनों नवरात्रि में यहाँ पर मेला का आयोजन किया जाता है। ठीक है, तो ये किस जिले में है आपका? महासमुंद में। ओके, देखिए किस जिले के प्रज्ञागिरी तीर्थ में 6 फरवरी से इकतीसवां अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध धम्म सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए सही है, राजनांदगांव। ओके, तो ये ध्यान दीजिएगा राजनांदगांव। ऐड करिएगा दोस्तों कि राजनांदगांव के जो है डोंगरगढ़ शहर के प्रज्ञागिरी तीर्थ में 6 फरवरी से इकतीसवां अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध धम्म सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। और यहाँ देश विदेश से धम्म गुरु आए हुए हैं। और याद रखिएगा कि प्रज्ञागिरी जो 1000 फीट है ना, मीटर की बात करें तो 300 मीटर की पहाड़ी की चोटी पर स्थित है ये। ओके, और इस पहाड़ी पर दोस्तों, इस पहाड़ी में बुद्ध जी की जो है गौतम बुद्ध जी की विशालतम प्रतिमा है जिसकी ऊंचाई कितना है, 30 फीट है। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में 30 फीट। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यह है, देखिए, छत्तीसगढ़ पुलिस ने प्रदेश के अलग-अलग जिलों में गुमशुदा बच्चों की तलाश के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो कौन सा ऑपरेशन चलाया गया, ध्यान दीजिएगा। करेक्ट आंसर है दोस्तों option number A, operation Muskan. Okay, चलिए देखते हैं डिटेल से ये है। ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ पुलिस ने दोस्तों रायपुर समेत प्रदेश के अलग-अलग जिलों में गुमशुदा बच्चों की तलाश के लिए ऑपरेशन मुस्कान चलाया गया था और इसके तहत दोस्तों अब तक जो है 504 गुमशुदा बच्चों को तलाश कर परिजनों को वापस सौंपा गया है। ऑपरेशन मुस्कान जो अभियान है 1 जनवरी से 31 जनवरी 2024 तक चलाया गया और वही है कि इस पूरे अभियान में 50 बालक चार सौ चौवन बालिकाओं का जो है रेस्क्यू किया गया था, है ना, किया गया। और इस अभियान में सबसे ज़्यादा बच्चे दुर्ग जिले से मिले, ठीक है। ये ऐड करिएगा कि है ना ये ऑपरेशन का नाम, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है, देखिए हाल ही में हुए senior state level weight lifting championship में रायपुर के खिलाड़ियों ने कितने गोल्ड मेडल हासिल किए हैं? ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सही है, 8। ओके, चलिए देखते हैं, ये है, ध्यान दीजिए कि राजधानी रायपुर में दोस्तों हुए सीनियर वे है ना senior state level weight lifting championship में रायपुर के खिलाड़ियों ने 8 गोल्ड मेडल हासिल किए हैं और इसमें विजय माहेश्वरी, राजा भारती, हिरेंद्र सारंग और लुकेश्वरी शामिल हैं। और इसमें रायपुर की जो है टीम ने ओवरऑल चैंपियन रही, ठीक है, रायपुर की टीम ओवरऑल चैंपियन रही। और इस स्पर्धा में बेस्ट लिफ्टर का जो खिताब है रायपुर के भावेश सारंग ने जीत लिया है, ठीक है, ऐड करिएगा इसको। ओके,
देखिए किस जिले में देश का पहला आधुनिक बैटरी स्टोरेज सोलर प्लांट स्थापित है? तो ऑप्शन है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए सही है, राजनांदगांव। ठीक है, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। याद रखिएगा कि राजनांदगांव जिले में देश का जो है पहला आधुनिक बैटरी स्टोरेज सोलर प्लांट स्थापित है और इस प्लांट में दोस्तों 1 फरवरी 2024 से बिजली का जो है उत्पादन चालू हो गया है और दिन में 100 मेगावाट बिजली का जो है उत्पादन किया जा रहा है। ये भी ऐड करिएगा, इस प्लांट में दोस्तों भारी भरकम बैटरी स्टोरेज का जो है उपयोग किया जा रहा है। ओके, और भी है इसके संबंध में ऐड करिएगा दोस्तों कि ये जो आधुनिक बैटरी स्टोरेज सोलर प्लांट के जो है सोलर पैनल राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ और डोंगरगांव ब्लॉक के जो है ढाबा, अमलीडी, रेंगा कठेरा, आतरगांव, गिरगांव, टोलागांव और ओडार बांध, मारगांव की जो है खाली ज़मीन पर लगाए गए हैं और इस पर 900 करोड़ रुपए दोस्तों खर्च हुए हैं। ध्यान दीजिएगा कि सोलर प्लांट से सप्लाई होने वाली बिजली राजनांदगांव के ठेलकाडीह स्थित 132 केवी क्षमता के सब स्टेशन में आएगी। ओके, ये सब ऐड करिएगा दोस्तों, ये ध्यान रखना है कि ये किस जिले में स्थापित है। ओके, देखिए हाल ही में चर्चित तित्तुर घाट यह किस जिले में स्थित है? तो तित्तुर घाट, ध्यान दीजिएगा इसको। और इसका जो सही आंसर, करेक्ट आंसर है दोस्तों सी सही है, दुर्ग जिला। ठीक है, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो ये है याद रखने की राज्य के दुर्ग जिला के दुर्ग जिला में दोस्तों धमधा विकासखंड के अंतर्गत ग्राम तित्तुर घाट स्थित है
और ये जो गांव है दोस्तों शिवनाथ नदी के तट पर है, ठीक है, शिवनाथ नदी के तट पर है। और यहाँ प्रसिद्ध चतुर्भुजी शिव मंदिर स्थित है, ठीक है। काले पत्थर पर निर्मित है दोस्तों ये जो मूर्ति है, याद रखना है काले पत्थर पर ये है ना निर्मित है। और इस स्थल पर दोस्तों पहले जो है तित्तुर पक्षी का जो है शिकार करने धमधा के राजा यहाँ आते थे, इसी कारण इस क्षेत्र का नाम, इस गांव का नाम क्या पड़ा, तित्तुर घाट पड़ा है, ठीक है। और ये ऐड करना है दोस्तों कि यहाँ प्रति वर्ष कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर दोस्तों यहाँ पर मेला लगता है, ठीक है। ये नदी के तट पर है दोस्तों, यहाँ पर क्या लगता है, विशाल मेला। कब लगता है, तो कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर। ओके, देखिए कर्मा नृत्य में आगे पीछे होकर किए जाने वाले नृत्य क्या कहलाता है, तो क्या कहलाता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, डिटेल से देखेंगे जितने भी पॉइंट है, है ना, ध्यान दीजिएगा इसको। और इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही है, लचका खेमटा। ओके, ध्यान दीजिएगा जितने भी पॉइंट है इसको। तो ऐड करिएगा दोस्तों कि कर्मा नृत्य जो है ऋतु के अनुसार मांगलिक पर्व तथा मेला मड़ई और अनेक शुभ अवसर पर ये किया जाता है, ठीक है, कर्मा नृत्य। और बैगा आदिवासियों के दोस्तों कर्मा को क्या बोलते हैं, बैगानी कर्मा कहते हैं। और ताल और लय के अंतर से दोस्तों कर्मा नृत्य में कर्मा खाफ, कर्मा लहकी, कर्मा खरी और कर्मा झुलनी होते हैं। ध्यान दीजिएगा तीनों का नाम, ठीक है। और ये याद रखने की कर्मा नृत्य में दोस्तों तीन भाग होते हैं, इसमें राग, टेक और आड़ होता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा तीनों को कितने भाग होते हैं। और भी है इसके संबंध में ऐड करिएगा कि कर्मा गायन शैली के दोस्तों पांच भेद होता है, इसमें आपका झूलर, लंगड़ा, लहकी, ठाड़ा और रागनी है, ठीक है। और लहर वाले नृत्य को दोस्तों क्या बोलते हैं, लहकी बोलते हैं। एक पैर को झुकाकर किए जाने वाला नृत्य को लंगड़ा कहते हैं और खड़े होकर किए जाने वाला नृत्य को ठाड़ा, ठीक है, ठाड़ा। और आगे पीछे होकर किए जाने वाला दोस्तों कर्मा नृत्य को लचका तथा खेमटा कहलाता है। ओके, तो इतना कुछ है दोस्तों, ये न्यूज़पेपर के आधार पर है, मिलता नहीं है, ऐड कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कभी भी पूछ सकते हैं, ठीक है। देखिए हाल ही में चर्चित कुमेली झरना या किस तहसील में स्थित है, तो ये भी इम्पोर्टेंट, कुमेली झरना, ध्यान दीजिएगा, है ना, विरोधाभास है इसमें। और करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है, रामानुज नगर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों कि कुमेली झरना ये सूरजपुर जिले के रामानुज नगर विकासखंड में स्थित है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और पेपर में रामानुजगंज दिया है, ठीक है, तो इसको सर्च करने पर यही है ना, यही मिला कि सर्च करने पर ये सूरजपुर जिला ही है, ध्यान दीजिएगा सूरजपुर जिला ही लेना है, बलरामपुर नहीं लेना है। ओके, और ये जो झरना है जिला मुख्यालय सूरजपुर के जो है जिला मुख्य जिला मुख्यालय से है ना 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और इसे सूरजपुर जिला मुख्यालय से दोस्तों करीब का झरना माना जाता है। ये ध्यान रखना है कि रामानुज तहसील, ठीक है, रामानुज नगर जो तहसील है ये आपका सूरजपुर में है और वहीं रामानुजगंज तहसील ये आपका बलरामपुर में है, ठीक है। तो ये सब ऐड करिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। तहसील को तो ध्यान रखना है कि रामानुजनगर ये तहसील किस जिले में है और रामानुजगंज तहसील ये किस जिले में है, ओके, दोनों को, ठीक है। ये झरना भी याद रखना है ये किस जिले में है आपका सूरजपुर जिला, ठीक है, कुमेली झरना। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है, देखिए राज्य के किस लेखक को सर्वोच्च शब्द सम्मान आकाशदीप से सम्मानित किया जाएगा, ऑप्शन यहाँ पर है।
करेक्ट आंसर है दोस्तों option number D Vinod Kumar Shukla. ध्यान दीजिएगा इसके संबंध में ऐड करना है। याद रखिएगा कि लेखन और जीवन के दोस्तों समग्र अवदान के लिए अमर उजाला का जो है सर्वोच्च शब्द सम्मान आकाशदीप हिंदी के प्रख्यात रचनाकार विनोद कुमार शुक्ल और मलयालम लेखक एम टी वासुदेवन नायर, ठीक है, एम टी वासुदेवन नायर को दिया जाएगा। और 1 जनवरी 1937 को दोस्तों राजनांदगांव जिले में जन्मे विनोद कुमार शुक्ल को दोस्तों उनके जो है अद्वितीय हिंदी में, हिंदी के क्षेत्र में अद्वितीय अवदान के लिए सम्मानित किया जाएगा। विनोद कुमार शुक्ल जी दोस्तों याद रखना है प्रथम सुंदरलाल शर्मा पुरस्कार प्राप्त करता है, 2000 में मिला। ओके, और उनकी जो रचनाएं हैं इसको याद रखना है। रचनाएं वह आदमी चला गया और नौकर की कमीज दीवार में एक खिड़की रहती थी, लगभग जय हिंद खिलेगा तो देखेंगे, ये सब उनकी रचनाएं हैं, पूछा जा सकता है एग्जाम में, इसको ध्यान दीजिएगा। ओके, देखिए अस्सीवीं महंत राजा सर्वेश्वर दास स्मृति अखिल भारतीय हॉकी प्रतियोगिता 2024 का आयोजन कहाँ किया गया था? ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, देखेंगे। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है राजनांदगांव। ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसके संबंध में। याद रखिएगा कि राजनांदगांव जिले में महंत राजा सर्वेश्वर दास अखिल भारतीय हॉकी प्रतियोगिता 2024 का आयोजन किया गया था और अस्सीवीं महंत राजा सर्वेश्वर दास स्मृति अखिल भारतीय हॉकी प्रतियोगिता 2024 में इंडियन एयरफोर्स नई दिल्ली ने पेट्रोलियम स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड नई दिल्ली को 5-1 गोल से हराकर यह प्रतियोगिता अपने नाम कर लिया है। और यह प्रतियोगिता दिग्विजय स्टेडियम समिति अंतर्राष्ट्रीय एस्ट्रो है ना एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में खेली गई थी।